Welcome to my channel. आज हम सीखेंगे Mumbai street style tawa pav bhaji कैसे बनाते हैं। अक्सर हम घर में बनाते हैं, लेकिन उसमें वो street food तवा वाली बात नहीं आती। इस recipe को बनाओ, ज़रूर बनेगी बात। सबसे पहले हम प्रेशर कुकर में सारी सब्जियों को दो सीटी लगा देंगे। यहाँ मैंने यूज़ किया है आलू, गोभी, शिमला मिर्च, मटर और गाजर। आपके घर में जो हो आप वो भी डाल सकते हो। उसके बाद हम कढ़ाई को गर्म करेंगे, आधा तेल और आधा मक्खन डालेंगे। pav bhaji है दोस्तों, मक्खन तो आएगा ही। फिर कटी हुई प्याज, कटे हुए टमाटर, कटी हुई शिमला मिर्च, कटी हुई धनिया और कटी हुई हरी मिर्च को अच्छे से कुछ देर के लिए पका लेंगे। अब हम उसमें डालेंगे नमक, लाल मिर्च पाउडर, या मैंने कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ किया है, उसके साथ pav bhaji पाउडर और जिंजर गार्लिक का पेस्ट। इन चीज़ों को अच्छे से हमें काफ़ी देर के लिए चला लेना है ताकि इनमें से मसाले का जो कच्चा गंध है वो चला जाए। इसे हमें मीडियम टू लो हीट पर अच्छे से फ्राई करनी है और जब फ्राई हो जाए तब हम इसमें डालेंगे अपनी सारी उबली हुई सब्जियाँ। गौर करना दोस्तों, यहाँ मैंने सब्जियों को उबालने का जो पानी है उसको फेंका नहीं है, उसमें न्यूट्रिशन है, मैंने उसी को यूज़ किया है pav bhaji बनाने के लिए। अब आता है थोड़ा सा काम। यहाँ हम क्या करेंगे, सारी सब्जियों को मैश कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे, जिसके लिए हमें इसे ढक के पकाना है। हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे, ढक्कन उठाएँगे, सब्जियों को अच्छे से मिक्स करेंगे एक से दो मिनट तक, फिर ढकेंगे, फिर दो तीन मिनट बाद ढक्कन उठाएँगे, मिक्स करेंगे ढक के। तब तक हम ये करते रहेंगे जब तक इसमें वो pav bhaji की कंसिस्टेंसी ना आ जाए। ऊपर से थोड़ा बटर डाल के इसको ढक के साइड कर देंगे। बन के लिए हम तवे में मक्खन डालेंगे, उसमें थोड़ा सा pav bhaji मसाले का पाउडर डालेंगे, अपनी पकी हुई pav bhaji से एक चम्मच मसाला भी इसमें डालेंगे। जब ये गर्म हो जाए उसमें पाव को डालेंगे, ब्रश से पाव के दोनों तरफ इसको लगा लेंगे। अब देखिए वो तवा वाली जो pav bhaji है स्ट्रीट स्टाइल, उसमें बन में खास बात होती है, वो अभी इस बन में भी है। ये सॉफ्ट है, मुंह में पिघल जाने वाली है और बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल है। सब्सक्राइब करना मत भूलना।